गुड मॉर्निंग स्टूडेंस आज हम पानी की कहानी पाट पड़ेंगे इसके लेकक है रचनाकार है रामचंद्र तिवारी जी प्रस्तावना प्रसंग चित्र में देखें जमीन सूखा गया है और पशु वहां से जा रहे हैं मतलब बारिश के बिना जमीन सूखा पड़ा हुआ है यहां पर छोटी सी कविता दी गई है सावन भादो साधू हो गए बादल सब सन्यासी पच्छु आचूस गई पुरबा को धरती रह गई प्यासी फसलों ने बैराग ले लिया जोगी हो गई धानी राम जाने कब बरसेगा पानी बेकल उच्छा ही इसके रचनाकार है बेकल उच्छा ही यहां पर तिन प्रश्न दिये गए हैं इन पंक्तियों में कैसे समय का वर्नन है यहां पर बारिश ना पढ़ने के बादल ना होने के समय का वर्नन है यहां पर सुखा पड़ा हुआ है अकाल में लोगों को क्या क्या समस्या होती होंगी अकाल याने जब बारिश नहीं होती है तब अकाल पढ़ता है जब अनाज नहीं हुगता है पीने के लिए पानी की परिशानी होती है पशु पक्षियों को चारा नहीं मिल सकता है हमें भी अनाज की समस्या आ जाती है इस तरह सभी को समस्या बहुत सारे आ जाती है पानी हम लोगों तक कैसे पहुंसता है पानी बादलों से हम तक पहुंसता है जैसे कि बादल से बारिश होती है बारिस से ताला बे भर जाती हैं अनाज उखता है इस तरह पानी हमें पहुंसता है मैं आगे बड़ा ही था कि बेर की जाड़ी पर से मोती सी एक बूंद मेरे हाथ पर आ पड़ी मेरे आच्छरी का ठिकाना ना रहा जब मैंने देखा कि ओस की बून मेरी कलाई पर से सरक कर हतेली पर आ गई मेरी दुरुष्टी पड़ते ही वह ठहर गई थोड़ी देर में मुझे सितार के तारों की सी जंकार सुनाई देते लगी मैंने सोचा कि कोई बजा रहा होगा चारों ओर देखा कोई नहीं फिर अनुभव हुआ कि यह स्वर मेरी हतेली से निकल रहा है ध्यान से देखने पर मालम हुआ कि बून के दो कन हो गए हैं और वे दोनों हिल हिल कर यह स्वर उत्पन कर रहे हैं मानों बोल रहे हो उसी सुरीली आवाज में मैंने सुना सुनो सुनो मैं चुप था फिर आवाज आई सुनो सुनो अब मुझे से ना रहा गया मेरे मुख से निकल गया कहो कहो ओस की बून मानो प्रसनता से हिली और बोली मैं ओस हूँ जानता हूँ मैंने कहा लोग मुझे पानी कहते हैं जल्भी मालुम है मैं बेर के पेड में से आई हूँ जूटी मैंने कहा और सोचा बेर के पेड से क्या पानी का फवारा निकलता है बून फिर हिली मानो मेरे अविश्वास से उसे दुख हुआ हो सुनो मैं इस पेड के पास की भूमी में बहुत दिनों से इधर उधर घूम रही थी मैं कडों का फृदय टटोलती फिरती थी कि एका एक पकड़ी गई कैसे मैंने पूछा वह जो पेड तुम देखते हो ना वह उपर ही इतना बड़ा नहीं है पृत्वी में भी लगभग इतना ही बड़ा है उसकी बड़ी जड़े चोटी जड़े और जड़ों के रोएं हैं वे रोएं बड़े निर्दई होते हैं मुझ जैसी असंख जल कड़ों को वे बलपूर्वक पृत्वी में से खीच लेते हैं कुछ को तो पेड एकदम खा जाते हैं और अधिकांख्ष का सब कुछ छीन कर उन्हें बाहर निकाल देते हैं गुरोध और गुरुना से उसका शरीर काम पुठा तुम क्या समस्ते हो कि वे इतने बड़ेयों ही खड़े हैं इन्हें इतना बड़ा बनाने के लिए मेरे असंख्य बंदुओं ने अपने प्रान नाश किये हैं मैं बड़े ध्यान से उसकी कहानी सुन रहा था हाँ तो मैं भूमी के खनिजों को अपने शरीर में घुला कर आनंद से फिर रही थी कि दुरभाग्यवश एक रोएं से मेरा शरीर चुगया मैं कापी दूर भागने का प्रयत्न किया परन्तु वे पकड़ कर छोड़ना नहीं जानते मैं रोएं मैं खींच ली गई फिर क्या हुआ मैंने पूछा मेरी उचसकता बड़ बड़ चली थी मैं एक कठरी में बंद कर दी गई थोड़ी देर बाद ऐसा जान पड़ा कि कोई मुझे पीचे से धक्का दे रहा है और कोई मानो हाथ पकड़ कर आगे को खींच रहा हो मेरा एक भाई भी वहां लाया गया उसके लिए स्थान बनाने के कारण मुझे दबाया जा रहा था आगे एक और बून मेरा हाथ पकड़ कर उपर खींच रही थी मैं उन दोनों के बिच पिस चली मैं लगभग तीन दिन तक यह सांसत भोगती रही मैं पत्तों के नन्ने नन्ने छेदों से होकर जैसे तैसे जान बचा कर भागी मैंने सोचा था कि पत्ते पर पहुंचते ही उड़ जाओंगे परन्तु बाहर निकलने पर ज्ञात हुआ कि रात होने वाली थी और सूर्य जो हमें उड़ने की शक्ति देता है जा चका है और वायु मंडल में इतने जलकन उड़ रहे हैं कि मेरे लिए वहां स्थान नहीं था नहीं है तो मैं अपने भाग्य पर भरोसा कर पत्तों पर ही सिकुड़ी पड़ी रही अभी जब तुम्हें देखा तो जान में जान आई और रक्षा पाने के लिए तुम्हारे हाथ पर कूत पड़ी यहां पर ओसकी भून मनश्य से बात कर रहा है इस दुख तथा भावपून कहानी का मुझ पर बड़ा प्रभाव पड़ा मैंने कहा जब तक तुम मेरे पासो कोई पत्ता तुम्हें ना चू सकेगा भाईया तुम्हें इसके लिए धन्यवाद है मैं जब तक सूर्य ना निकले तभी तक रक्षा चाहती हूँ उनका दर्शन करते ही मुझ में उन्ने की शक्ती आ जाएगी मेरा जीवन विचित्र घटनाओं से परिपूर्ण है मैं उसकी कहानी तुम्हें सुनाओंगी तो तुम्हारा हाथ तनिक भी ना दुखेगा अच्छा सुनाओ बहुत दिन हुए मेरे पुर्खे हद्रज हाइड्रोजन और ओशजन मतलब आक्सीजन नामक दो गय सुर्य मंडल में लप्टों के रूप में विज्यमान थी सुर्य मंडल अपने निचित मार्ग पर चकर काट रहा था वे दिन थे जब हमारे ब्रह्मान में उधल पुतल हो रही थी अनेग्रह और उपग्रह बन रहे थे टहरो क्या तुमारे पुर्खे अब सुर्य मंडल में नहीं है उनके वम्षज अपनी भयावः भप्टों से अब भी उनका मुख्य उज्वल किये हुए है हाँ तो मेरे पुर्खे बड़ी प्रसनता से सुर्य के धरातल पर नासते रहते थे एक दिन की बात है कि दूर एक प्रचंड प्रकाश पिंड दिखाई पड़ा उनकी आँखे चोंदी आने लगी यह पिंड बड़ी तेजी से सुर्य की ओर बढ़ रहा था जो जो पास आता जाता था उसका आकर बढ़ता जाता था यह सुर्य से लाखो गुना बढ़ा था उसकी महान आकर्शन शक्ति से हमारा सुर्य काप उठा ऐसा अग्ञात हुआ कि उस ग्रुहराज से टकरा कर हमारा सुर्य चूर्न हो जाएगा वैसा ना हुआ वह सुर्य से सहस्त्रो मील दूर से ही घूम चला परन्तु उसकी भीशन आकर्शन शक्ति के कारण सुर्य का एक भाग तूट कर उसके पीछे चला सुर्य से तूटा हुआ भाग इतना भारी खिंचाओ संभालना सका और कहीं टुकडों में तूट गया उन्ही में से एक टुकडा हमारी पृत्वी है यह प्रारंब में एक बड़ा आग का गोला थी ऐसा परन्तु उन लप्टों से तुम पानी कैसे बनी मुझे ठीक पता नहीं हाँ यह सही है कि हमारा ग्रह ठंडा होता चला गया और मुझे याद है कि अरबों वर्ष पहले मैं हैड्रोजन और ओशजन यानि आक्सिजन के रासाइनिक क्रिया के कारण उत्पन्वी हूँ उन्होंने आपस में मिलकर अपना प्रत्यक्ष अस्तित्व गवा दिया है और मुझे उत्पन्व किया है मैं उन दिनों भाप के रूप में प्रुत्वी की चारों और घुमती फिरती थी उसके बाद न जाने क्या हुआ अब मुझे होश आया तो मैंने अपने घोठोस बर्फ के रूप में पाया मेरा शरीर पहले भाप रूप में था वह अब अत्यंत छोटा हो गया था वह पहले से कोई सत्रावा भाग रहा गया था मैंने देखा मेरे चारों और मेरे असंग के साती बर्फ बने पड़े थे जहां तक दुरुष्टी जाती थी बर्फ के अतिरिक कुछ दिखाई ना पड़ता था जिस समय हमारे उपर सूर्य की किरने पड़ती थी तो सौंदर्य बिखर पड़ता था हमारे कितने साती ऐसे भी थे जो बड़ी उच्शुकता से आधी में उचा उड़ने उचलने खूदने के लिए कमर कसे तैयार बैठे रहते थे बड़े आनंद का समय रहा होगा वहां बड़े आनंद का कितने दिनों तक कई लाख वर्षों तक कई लाख हाँ चौको नहीं मेरे जीवन में सौ दो सो वर्ष दाल में नमक के समान भी नहीं है मैंने ऐसे दीर्ग जीवी से वारता लाप करते जान अपने को धन्य माना और ओस की बून के प्रती मेरी श्रदा बढ़ चली हम शांती से बैठे एक दिन हवा से खेलने की कहानिया सुन रहे थे कि अचानक ऐसा अनुभव हुआ मानो हम सरक रहे हों सबके मूख उपर हवाईया उड़ने लगी अब क्या होगा इतने दिन आनन से काटने के पच्छाथ अब दुख सहन करने का साहस हम में ना था बहुत पता लगाने पर हमें ग्ञात हुआ कि हमारे भार से ही हमारे नीचे वाले भाई दब कर पानी हो गए है उनका शरीर ठोसपन को छोड़ चुका है और उनके तरल शरीर पर हम फिसल चले है मैं कई पा मा समुद्र में इधर उदर घूमती रही फिर एक दिन गर्म धारा से भेंट हो गई धारा के जलते अस्तित्व को ठंड़क पहुंचाने के लिए हमने उसकी गर्मी सोंखनी प्रारंब कर दी और उसके फलस्पुरूप मैं पिघल पड़ी और पानी बनकर समुद्र में मिल गई समुद्र का भाग बनकर मैंने जो दृष्ट देखा वह वर्ननातीत है मैं अभी तक समस्ती थी कि समुद्र में केवल मेरे बंदू बांदों का ही रज है परन्तु अब ज्यात हुआ कि समुद्र में चहल पहल वास्तव में दूसरे ही जीवों की है और उसमें निरा नमक भरा है पहले पहल समुद्र का खारापन मुझे बिलकुल नहीं भाया जी मचलाने लगा पर दीरे दीरे सब रह सहन हो चला एक दिन मेरे जी में आया कि मैं समुद्र के उपर तो बहुत घूम चुकी हूँ भीतर चल कर भी देखना चाहिए कि क्या है इस कारी के लिए मैंने गहरे जाना प्रारंब कर दिया मार्ग में मैंने विचित्र विचित्र जीव देखे मैंने अच्यंत धीरे धीरे रेंगने वाले घूंगे जहलीदार मचलियां कई कई मनभारी कच्वे और हातों वाली मचलियां देखी एक मचली ऐसी देखी जो मनुष्य से कई गुना लंबी थी उसके आठ हात थे वह इन हातों से अपने शिकार को जकर लेती थी मैं और गहरा की खोज में किनारों से दूर गई तो मैंने एक ऐसी वस्तु देखी कि मैं चौंक पड़ी अब तक समुद्र में अंधिरा था सूरी का प्रकाश कुछ ही भीतर तक पहुंच पाता था और बल लगा कर देखने के खारण मेरे दुखने लगे थे नेत्र दुखने लगे थे कि मैं सोंच रही थी कि यहां पर जीवों को कैसे दिखाई पड़ता होगा कि सामने ऐसा जीव दिखाई पड़ा मानो कोई लाल टेन लिए घूम रहा हो यह एक अत्यंत सुन्दर मचली थी इसके शरीर से एक प्रकार की चमक निकलती थी जो इसे मार्ग दिखलाती थी इसका प्रकाश देखकर कितनी छोटी छोटी अंजान मचलियां इसके पास आ जाती थी और यह जब भूकी होती थी कि पेट भर उनका भोजन करती थी विचित्र है जब मैं और नीचे समुद्र की गहरी तह में पहुची तो देखा कि वहां भी जंगल है छोटे ठिंगने, मोटे पत्ते, वाले पेड भहतायस से उगे हुए है वहां पर पहाडियां है, घाटियां है इन पहाडियों की गुफाओं में नाना प्रकार के जीव रहते हैं जो निपट अंदे तता महा आलसी है यह सब देखने में मुझे कई वर्ष लगे जी में आया कि उपर लोट चले परन्तु प्रयत्न करने पर जान पड़ा कि यह असंबव है मेरे उपर पानी की कोई तीन मील मोटी तह थी मैं भूमी में घुश कर जान बचाने की चेश्टा करने लगी जह मेरे लिए कोई नई बात ना थी करोडों जलकन इसी भाती अपनी जान बचाते हैं और समुद्र का जल नीचे धस्ता जाता है मैं अपने दूसरे भाईयों के पीछे-पीछे चटान में घुश गई कई वर्षों में कई मील मोटी चटान में घुश कर हम पृत्वी के भीतर एक खोकले एस स्थान में निकले और एक स्थान पर इखटा होकर हम लोगों ने सोचा कि क्या करना चाहिए कुछ की सम्मानती में वही पड़ा रहना ठीक था परन्तु हम में कुछ उच्छाही युवा भी थे वे एक स्वर में बोले हम खोज करेंगे पृत्वी के रुदे में घुम घुम कर देखेंगी कि बीतर क्या चिपा हुआ है अब हम शोर मचाते हुए आगे बड़े तो एक ऐसे स्थान पर पहुंचे जहां ठोस वस्तु का नाम भी ना था बड़ी बड़ी चट्टा ने लाल पीली पड़ी थी और नाना प्रकार की धातुएं इधर उदर बहने उतावली हो रही थी इसी स्थान के आसपास एक धुरगटना होते होते बची हम लोग अपनी इस खोश से इतने प्रसन थे कि अंधा धुन बिना मार्ग देखे बड़े जाते थे उससे अचानक एक ऐसी जगा पहुंचे जहां तापकरम बहुत उचा था यह हमारे लिए असही था हमारे अगवा कांपे और देखते देखते उनका शरीर ओश जन और हैडोजन में विवाजित हो गया इस धुरगटना से मेरे कान खड़े हो गए मैं अपने और बुद्धिमान सात्यों के साथ एक और निकल भागी हम लोग अब एक ऐसे स्थान पर पहुंचे जहां पृत्वी का गर्ब रह रहकर हिल रहा था एक बड़े जोर का धड़ाका हुआ हम बड़ी तेजी से बाहर फेंग दिये गए हम उंचे आकाश में उड़ चले इस धुरगटना से हम चौक पड़े थे कि पीछे देखने से ज्ञाथ हुआ कि पृत्वी फड़ गई है और उसमें धुआ रेत पिगलती पिगली धातों तथा लपटे निकल रही है यह दृष्य बड़ा ही शांदार था और इसे देखने की हमें बार बार इचा होने लगी मैं समझ गया कि तुम ज्वाला मुखी की बात कह रही हो हाँ तुम लोग उसे ज्वाला मुखी कहते हो अब जब हम उपर पहुंचे तो हमें एक और भाप का बड़ा दल मिला हम गरज कर आपस में मिले और आगे बड़े पुरानी सहेली आंदी की भी हमें यहां धर्शन हुए वह हमें बीट पर लादे कभी इधर ले जाती कभी उधर वह दिन बड़े आनद के थे हम आकाश में स्वच्चंद खिलोले करते फिरते थे बहुत से भाप जलकणों के मिलने के कारण हम भारी हो चले और नीचे जुग आये और एक दिन बून बनकर नीचे कूद पड़े मैं एक पहाड पर गिरी और अपने साथियों के साथ मैली कुचोईली खो एक ओर को बह चली पहाडों में एक पत्थर से दूसरे पत्थर पर कूदने और किलकारी मानने में जो आनंद आया वह भूला नहीं जा सकता हम एक बड़ी उन्ची शिकर पर से कूदे और नीचे एक चटान पर गिरे बेचारा पत्थर हमारे प्रहार से तूट कर खंड खंड हो गया यह जो तुम इतनी रेट देखती हो पत्थरों को चबा चबा कर घर्मी बनाते हो हर्मी बनाते हैं जिस समय हम मौज में आते हैं तो कठोर से कठोर वस्तु हमारे प्रहार सहन नहीं कर सकती अपनी विजयों से उन्मत होकर हम लोग इधर उधर बिखर गए मेरी इच्चा बहुत दिनों से समतल भूमी देखने की थी इसलिए मैं एक छोटी धारा में मिल गई सरिता के वे दिवस बड़े मजे के थे सरिता याने नदी हम कभी भूमी को काटते कभी पेडों को खोकल कर उन्हें गिरा देते बहते बहते में एक दिन एक नगर के पास पहुंची मैंने देखा कि नदी के तट पर एक उंची मीनार में से कुछ काली काली हवा निकल रही है मैं उच्चुक हो उसे देखने को क्या बड़ी कि अपने हातों दुर भाग यो हो न्योता दिया जो ही मैं उसके पास पहुंची अपने और सात्यों के साथ एक मोटे नल में खिंच ली गई कई दिनों तक मैं नल नल घुमती फिरी मैं प्रतिक्षन उसमें से निकल भागने की चेश्टा में लगी रही थी भागी मेरे साथ था बस एक दिन रात के समय मैं ऐसे स्थान पर पहुंची जहनल तूटा हुआ था मैं तुरंत उसमें से होकर निकल भागी और फृत्वी में समा गई अंदर ही अंदर घुमते घुमते इस बेर के बेर पे पास पहुंच गई वह रुकी सूर्य निकल आये थे बस मैंने कहा हाँ मैं अब तुम्हारे पास नहीं ठहर सकती सूर्य निकल आये हैं तुम मुझे रोक कर नहीं रख सकते वह ओस की बुन धीरे धीरे घटी और आँकों से ओचल हो गई तो बच्चो यहां पर इस पार्ट में हमने पानी के बारे में उसकी बुन्दों के बारे में हमने जाना है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक कीजेगा अपने मित्रों को शेर कीजेगा और मुझे सब्सक्राइब करने के लिए मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजेगा धन्यवाद